Good morning student. How are you? I hope all of you fine and safe at your home. Today is 29th April 2021. Day is Thursday. Okay? हमने आपको प्रीवियस क्लास में क्या पढ़ाया था? कंपेयरिंग नंबर। कंपेयरिंग नंबर पढ़ाया था ना? कंपेयरिंग नंबर में क्या होता है, हम दो नंबर्स की तुलना करते हैं। ओके, हमने ये भी सिखाया था आपको। उसके बाद हमने आपको बताया था कि इन नंबर्स को हम देखते कैसे हैं कि छोटा है या बड़ा है, है ना। इसमें मैंने आपको तीन डिजिट वाले स्मॉलेस्ट नंबर भी बताए और थ्री डिजिट वाले आपको वन से लगा के थ्री डिजिट तक ग्रेटेस्ट नंबर भी बताए, है ना। अब हम इन नंबर्स को छोटा या बड़ा कैसे पहचानते हैं? उसकी वंस या टेंस की प्लेस से। ओके, अगर नंबर वंस की प्लेस पे आ रहा है और हमें कंपेयर करना है टेंस और वंस से, तो हमें पता है कि टेंस और वंस पे जो नंबर है वो बड़ा होगा। ओके, और ग्रेटर देन और स्मॉलर देन का चिन्ह कैसे लगाते हैं? इसका चिन्ह कैसे लगाते हैं मैंने आपको ये भी बताया था कि जब हम खाना खाते हैं तब हमारा मुंह कैसा रहता है? खुला, है ना। मतलब सबसे ज़्यादा खाना किसने खाया? मुंह ने खाया, है ना। तो मुंह कैसा रहा? खुला रहा। तो जिसकी तरफ मुंह खुला रहता है it means वो नंबर सबसे बड़ा है, है ना। याद रखेंगे ना आप। और जिसकी तरफ मुंह बंद है वो नंबर छोटा है। इसी तरह से कल मैंने आपको एक एक्सरसाइज दी थी, है ना, फर्स्ट बी करने के लिए कि आपको क्या करना है, इनमें साइन लगाना है। और जब सेम नंबर रहते हैं तो कैसे करते हैं आप? उसकी वंस की प्लेस देखते हैं। ओके, इसी तरह से मैंने आपको जो कल एक्सरसाइज दी थी उसके क्वेश्चन के आंसर मैंने आपको आज के वीडियो में दे दिए हैं। ओके, ये पिक मैं आपके ग्रुप में भी भेज दूंगी। ओके, जैसे फोर छोटा है ट्वेल्व से, है ना, और एटी वन छोटा है नाइन्टी से, it means ninety बड़ा है एटी वन से, है ना। Twenty eight is greater than twenty four, okay, ninety seven greater than ninety, okay, seventy six greater than sixty seven and nine is smaller than eighty six, seventeen greater than twelve and fifteen greater than five and sixty nine greater than thirty nine. आपने देखा ना इन नंबरों में क्या हुआ? सब नंबर जो बड़े हैं उनकी तरफ मुंह खुला है, है ना। आपको समझ में आया क्या हुआ? चलो अब हम इसका सेकंड क्वेश्चन कर लेते हैं। ओके चिल्ड्रन, चलिए इसका सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है?
ड्रॉ ए सर्कल कहाँ है ये आप देख पा रहे हैं? ओके, ये देखिए, draw a circle around the greatest number and a square around the smallest number. हमें क्या करना है, जो नंबर दिए गए हैं इसमें से सबसे बड़ा नंबर उसको तो हमें करना है सर्कल, और जो सबसे छोटा है उसे करना है हमें स्क्वायर। ओके, चलिए ये चीज़ें मैंने आपको एक कॉपी में समझाने के लिए कर दी हैं। ओके, चलिए देखते हैं। ये देखिए, यहाँ मैंने आपका डेट लगा दिया है आज का, है ना, और डे भी लिख दिया है आज का, और मैंने आपके यहाँ ये क्वेश्चन कंप्लीट भी कर दिया है। ओके, कैसे किया है देख लीजिए। फर्स्ट हमें दिए हैं seventy eight, ninety four and thirty one. Okay, so ninety four इनमें सबसे बड़ा नंबर है, तो हमने नाइन्टी फोर को क्या किया, सर्कल लगा दिया, है ना, और थर्टी वन को हमने क्या किया, स्क्वायर कर दिया, क्योंकि थर्टी वन इसमें सबसे छोटा है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें क्या है, ट्वेंटी वन, फोर्टी थ्री और थर्टी टू दिया है, तो फोर्टी थ्री सबसे बड़ा नंबर है इन सब में, तो हमने फोर्टी थ्री को सर्कल कर दिया और ट्वेंटी वन को स्क्वायर कर दिया। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो दिया है थर्ड वाला, थर्ड नंबर पे हमने किया थर्टी वन, थर्टी सिक्स और थर्टी फोर। अब इसको कैसे देखेंगे, इसको ऐसे देखेंगे कि फोर और वन और सिक्स की प्लेस देखेंगे, तो वन छोटा है फोर से, है ना, और फोर किससे छोटा है, सिक्स से। इट मीन्स थर्टी सिक्स क्या हुआ, सबसे बड़ा नंबर हुआ, है ना, तो थर्टी सिक्स को हमने सर्कल कर दिया और थर्टी वन चूँकि सबसे छोटा है तो उसको हमने स्क्वायर कर दिया। और इसी के साथ डी नंबर का क्वेश्चन है, फिफ्टीन दिया है, थर्टी फाइव दिया है और सिक्सटी फाइव, तो इनमें से सबसे बड़ा नंबर हुआ हमारा सिक्सटी फाइव सबसे बड़ा, और फिफ्टीन जो है वो सबसे छोटा है। इसके साथ ही जो बचे हुए क्वेश्चन है वो आप करेंगे। आपको समझ में आया ना क्या करना है, सबसे बड़े वाले नंबर को आपको सर्कल करना है और सबसे छोटे वाले नंबर को स्क्वायर करना है। ओके चिल्ड्रन, तो ये जो बचे हुए क्वेश्चंस हैं ये आप मुझे करके पर्सनली सेंड करेंगे। Okay okay, thank you so much, have a nice day.